स्वास सेवाओं को लेकर सरकार काम कर रही है सरकाई का पर ये प्रयास है कि सभी लोगों को स्वास सेवाइं दी जाएं और जो कमिया है उनका सुधार भी किया जाना चाहिए गरेब और मध्यमवर के लोगों को सस्ती दरोपर दवाईयां उपलब्द कराने के लिए मोधी सरकार के द्वारा शुरू की गई प्रधान मंत्री जन और शद्धी योजना मुरादवाद के लोगों के लिए बड़ी मददकार साबित हो रही है योजना की तहट 15 जुलाई 2018 को मुरादवाद जिला अस्पताल में खोले गए और शद्धी केंद्री से तो करीब मरीजों और उनके परिजनों को तो महंगी दवाओं की चिंदा से मुक्ति मिल ही गई है मरीज इस और शद्धी केंद्री से 600 से ज़्यादा गुडवता यूग दे दवाएं मार्केट ट्रेट से 50 पृतिशत कम प्रिमत पर मिल रही है जिस करण और शद्धी केंद्री चलाने वाले फार्मेसिस्ट अब मरीज पृधान मंत्री नरेंदर मोदी की तारिफ करते नहीं ठक रहे केंद्री संचालक रित्योपदन का कहना है कि इस क्योजना से ना सिर्फ उनको रोजगार ही मिला है बलकि लोगों की सेवा करने का अफसर भी प्राप्त हुआ है उनके केंद्र पर हर रोज 2000 से अधिक लोग दवाईया लेने पहुंच रही है और मार्केट से आधि से कम प्मिमत पर दवाई पाकर खुश हो कर जाते हैं वहीं आश्रदी केंद्र पर आने वाली मरीजों और तीमार दारों का कहना है कि पहले उनको दवाईयां लेने के लिए बाजार में मेडिकल स्टोर्स पर भटकना पड़ता था लेकिन जब से जिला स्पताल में प्रधान मंतरे जराशदी केंद्र खुला है उनको सभी दवाईयां गुलवत्य युक्त मिल रही हैं अब वो भी बजार से 50-60 फिसदी सस्ती कीमत पर सरकार को ऐसी ही कुछ और योजना चलाने चाहिए जिसे गरीब का जीवन आसान हो और मुझे आधे रेट में बोए एंक मिले तो मुंहीं बहुत अच्छा लगा और यह गूर्मेंट की बहुत अच्छी पाहल है और और बहुत बढ़ी आप तरियास है गुवर्मेंट का बजार में जो दवाई सो की मिलती है यह सीधे आधे रिट में मिलती है बहुत फाइदा है अब बढ़ी आधे रिट में और मेरे असाब से गुवर्मेंट को ऐसी एक दो जूद्ड रॉट चलाने चाहिए इससे मरीजों का फ बढ़ी आधे में अगर डिस्पेंट मां की बाद करीए तो गोपीडी में करीब तीन चार हजार मरी आते हो और हमारे पास जो मरी आते हो करीब हजार से पंदर सोतक के करीब आ जाते हैं मरी जो को फाइदा होता उनके पैसे बचती दवाई उससे बाहर की दवाईयों से तो गे